हेलो स्टूडेंट्स, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पर। गाइज, हम class 10th का मैथ कर रहे हैं। आज हम इसके exercise 6.4 स्टार्ट करेंगे। तो ये एक्सरसाइज स्टार्ट करने से पहले हम इसकी एक थ्योरम करी थी हमने, एरियाज ऑफ similar Triangles. तो उस थ्योरम का जो रिजल्ट है वो इस एक्सरसाइज के जितने भी क्वेश्चंस हैं ना सब में अप्लाई होगा। तो हम एक बार उसको थोड़ा सा रिवाइंड कर लेते हैं कि वो क्या था। ठीक है, तो क्या बता रखा था उसमें, अगर हमारे हम दो triangle दे रखी हैं, if two triangles are given और ये similar Triangles हैं, A B C D E F, ये दो triangle दे रखी है और ये similar triangle है। ठीक है, तो इस वाले एक्सरसाइज में यही अप्लाई होगा। अगर टू Triangles हमारे सिमिलर है तो इसमें इनका जो एरिया होगा ना, area of triangle A B C and area of triangle D E F, वो किसके इक्वल हो जाएगा, area of triangle A B C, इनका जो रेशियो है ना, वो इनकी जो साइड के रेशियो है ना, जो साइड का रेशियो होता है उनके स्क्वायर के इक्वल हो जाएगा। जैसे A B by A B by D E का whole square is equals to B C by E F का whole square is equals to A C by D F का होल स्क्वायर। तो ये चीज़ हमें याद रखनी है। अगर कोई दो triangle दे रखी हैं वो सिमिलर है तो उनका जो एरिया है ना, उनका रेशियो उनकी जो साइड के रेशियो के स्क्वायर के इक्वल हो जाएगा। ठीक है, तो अभी हम इसके क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। इसका हम क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखते हैं, क्या बता रखा है इसके क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में। Let triangle ABC, similar triangle DEF and their areas be respectively 64 centimeter square and 121 meter centimeter square. If E, EF is equals to 15.4 centimeter, then find BC. मतलब इसने हमें पहले ही बता दिया, कोई भी दो triangle बता दी ABC और DEF, वो क्या है, similar triangle है। इसने बता दी, एक triangle बता दी ये ABC और एक बता दी DEF, A B C D E F, और क्या बता दिया, ये similar triangle है। ठीक है, तो हमें ये चीज गिवन है। अगर देखो सबसे पहले हम क्या करते हैं, जो गिवन है उसको लिख लेते हैं। गिवन क्या है, Triangle A B C similar है triangle D E F के। और आगे क्या बता रखा है, और इनका एरिया बता दिया, area of triangle A B C वो बता दिया 64 सेंटीमीटर स्क्वायर, और area of triangle D E F इसका एरिया बता दिया 121 सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। और इसकी ई एफ जो साइड है ना, ई एफ साइड बता दी कितनी, 15.4 सेंटीमीटर, और हमसे बी सी पूछ लिया क्या है। ये चीज़ें तो हमें गिवन थी और ये हमें क्या करना है, ये हमें निकालनी है, तो ये प्रूव करनी है हमें, टू प्रूव, ठीक है। ये, ये चीज़ें गिवन है और ये हमें प्रूव करनी है। तो देखो अभी हम इसका प्रूफ करते हैं। तो प्रूफ में क्या करेंगे, सबसे पहले हमें क्या गिवन है, triangle A B C similar triangle D E F के। तो देखो अगर टू Triangles आर सिमिलर तो हमने ये चीज़ पढ़ी है अकॉर्डिंग टू, ये इसकी जो थ्योरम है ना इस एक्सरसाइज की स्टार्टिंग में वो थ्योरम है according to areas of similar triangles, ये अप्लाई होगी यहाँ पे, ठीक है। अगर दो triangle सिमिलर दे रखी है ना तो ये वाली थ्योरम अप्लाई हो जाएगी। और इसका क्या था, area of triangle ABC, area of triangle DEF is equals to AB by DE का होल स्क्वायर। इसकी जो साइड का रेशियो है ना उनका स्क्वायर के इक्वल हो जाएगा, BC by EF का whole square is equals to AC by DF का होल स्क्वायर। ये चीज हमें बता रखी है। अभी देखो हमसे क्या बता रखा है, ये तीनों बता रखी है, तो हमें ई एफ बता रखा है और बी सी पूछ रखा है, तो मीन्स हम ये, ये वाला उठा लेंगे, इनको हमें कुछ भी मतलब इनको एक साइड रख देंगे, हमें सिर्फ ये, ये चाहिए है। और ये एरिया ऑफ ए बी सी बता रखा है 64 metre square, area of D F बता रखा है 121 मीटर स्क्वायर सेंटीमीटर स्क्वायर। तो जो जो हमें गिवन है, हम जिसकी हमें जरूरत है हम वो, वो रख लेते हैं। तो area of triangle A B C, area of triangle D E F is equals to, हमें इसकी कोई जरूरत नहीं है ना, हमसे पूछ रखा ना इसकी, तो हमें सिर्फ इसकी जरूरत है, B C by ई एफ का होल स्क्वायर। ठीक है, तो अभी हम इनकी जगह इनकी वैल्यू पुट करेंगे। एरिया ऑफ एबीसी कितना बता रखा है, 64 centimetre square. Area of DF कितना बता रखा है, 121 सेंटीमीटर स्क्वायर। बीसी कितना बता रखा है, बीसी हमें कुछ भी नहीं बता रखा, तो बीसी को हम बीसी मान लेंगे। ईएफ कितना बता रखा है, 15.4 और ये होल स्क्वायर। ठीक है, तो अभी देखो ये है बीसी बाई 15.4, ये स्क्वायर है तो इसका स्क्वायर हटाएंगे तो इस साइड क्या हो जाएगा, ये रूट लग जाएगा इस पे, 64 बाई 121 मीटर। तो इसको रूट को हम ऐसे ऊपर और नीचे अलग कर लेंगे। ठीक है, तो ये बीसी को एज इट इज रख लेंगे, बीसी बाई 15.4। ये किसका परफेक्ट स्क्वायर होता है, 64 8 का, 121 किसका होता है, ये 121 होता है किसका, 11 का, तो ये 8 बाई 11 आ गया। ठीक है, 8 परफेक्ट स्क्वायर होता है इसका, 64 का परफेक्ट स्क्वायर होता है 8 और 121 का होता है 11। तो अभी यहाँ से हम बीसी की वैल्यू निकाल लेंगे, बीसी को इसी साइड रख लेंगे, 8 बाई 11, ये इस साइड जाके 15.4 है, मल्टी ये डेसिमल हटके बाई 10 हो जाएगा। ठीक है, तो अभी जितना कटता है हम उस उतना कट कर लेंगे। तो देखो 11 से हो रहा है ये, 11 वन जा 11 और 11 फोर जा 44, फिर ये हो रहा है, अ, 4 टू फोर जा और 2 फाइव जा, तो ये कितना बन गया 56 बाई 5। तो इसको हम सोल्व करके लिखेंगे तो 5 वन जा 5 वन जा, ये आ गया 11.2 सेंटीमीटर। तो हमसे बीसी पूछ रखा था, बीसी हमने निकाल दिया 11.2 सेंटीमीटर। तो इसमें कुछ नहीं है, हमें तीन वैल्यू बता रखी है, एक तीनों वैल्यू पुट करके हम जो चौथी पूछ रखी है हम वो बता देंगे। तो क्या आ जाएगा 11.2 सेंटीमीटर। ठीक है, अभी हम इसका क्वेश्चन नंबर सेकंड करते हैं। देखो क्वेश्चन नंबर सेकंड में क्या बता रखा है, diagonals of a trapezium ABCD. मतलब सबसे पहले एक ट्रेपेजियम बता दी, तो हम एक ट्रेपेजियम ले लेते हैं ए बी, ये ऐसे होती है ट्रेपेजियम, ये ले लिया हमने ए बी सी डी। ठीक है, with A B parallel to D C, A B है वो पैरेलल है डी सी के। ठीक है, intersect each other at the point O, जो इसके जो डायगनल्स है ना वो इंटरसेक्ट कर रहे हैं पॉइंट ओ पे, तो ये इसके डायगनल्स हो गए, ये इंटरसेक्ट कर रहे हैं पॉइंट ओ पे। ठीक है, If A B is equals to two C D then find the ratio of the areas of triangle A O B and C O D. सबसे पहले देखो गिवन क्या है, गिवन है A B C D a trapezium, ठीक है, ये गिवन है। एक क्या दे रखा है हमें, ए बी दे रखा है, A B is equals to two C D दे रखा है। और फिर बाद में क्या बता रखा है इसने, हमें निकालना क्या है, टू प्रूव। क्या प्रूव करना है हमें, find the ratio of the areas of triangle, मतलब रेशियो निकालना है किसके एरियाज का, area of triangle A O B, triangle A O B और area of triangle C O D, इनका रेशियो निकालना है, ठीक है। तो देखो ये वाली जो चीज है ना, हम रेशियो में इसको ऐसे भी डिनोट कर सकते हैं या फिर इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, area of triangle A O B, ratio का ये सिंबल होता है, तो area of triangle C O D, इस वाली चीज को हम ऐसे भी लिख सकते हैं। मतलब हमें ये जो दो triangle है ना, ए ओ बी और सी ओ डी, इन दोनों Triangles का रेशियो निकालना है, ठीक है। तो इनका Triangles का नहीं, इन Triangles का जो एरिया आएगा ना उसका रेशियो निकालना है हमें, ठीक है। तो यहाँ से देखो सबसे पहले अभी हम इसका प्रूफ करते हैं। तो क्या करेंगे इसके प्रूफ में, इसके प्रूफ में करेंगे, देखो सबसे पहले हम ये जो triangle है ना ए ओ बी और सी ओ डी, इसको सिमिलर दिखा लेते हैं इस triangle को। तो देखो A B parallel C D, ये चीज हमें गिवन है, ठीक है। तो in triangle A O B and triangle C O D, तो इन दोनों Triangles में हम क्या दिखाएँगे, ये देखो इसको एंगल वन ले लेते हैं, इसको एंगल टू ले लेते हैं, इसको एंगल थ्री ले लेते हैं, इसको एंगल फोर ले लेते हैं, इसको एंगल फाइव ले लेते हैं, इसको एंगल सिक्स ले लेते हैं, ठीक है। तो angle one is equals to angle two, क्योंकि अगर देखो ये दोनों पैरेलल लाइन्स है, इनके बीच में ये कोई भी एक लाइन ड्रॉ हो रही है, तो इसका ये वाले एंगल क्या हो जाएँगे, अल्टरनेट एंगल या इंटीरियर अपोजिट एंगल हो जाएँगे। तो अल्टरनेट एंगल सिमिल ये इस, इसी तरह ये हो जाएगा angle three is equals to angle four, ये क्या हो जाएगा, ये भी यही हो जाएगा। Angle five is equals to angle six, ये क्या हो जाएगा, वर्टिकली ऑपोजिट angle, ठीक है, ये, ये हो जाएगा। अभी देखो ये इसकी triangle, then इसके तीन triangle इक्वल हैं, तो then triangle A O B है वो सिमिलर हो जाएगी triangle सी ओ डी के, और इसका रीजन क्या हो जाएगा, ए ए सिमिलरिटी क्राइटेरिया। ठीक है, तो हमने इस वाले triangle को और इस वाले triangle को दोनों को सिमिलर दिखा दिया। अभी हम क्या करेंगे, देखो अगर ये triangle सिमिलर है तो देन अप्लाई, हम कौन सी थ्योरम अप्लाई करेंगे जो हमने इसके स्टार्टिंग में पढ़ी थी, क्या पढ़ी थी इसकी, जो इस एक्सरसाइज के बेसिक, जो बेसिक है उसमें बता रखी है हमें, कौन सी थ्योरम पढ़ी है हमने, हमने पढ़ी है एरियाज ऑफ similar Triangles. तो अगर ये वाली दो triangle सिमिलर हैं तो then we use areas of similar Triangles, तो हम इसको अप्लाई कर लेंगे। तो triangle ए ओ बी और सी ओ डी, तो इनका एरिया क्या हो जाएगा, area of triangle A O B divide area of triangle C O D. ठीक है, तो क्या हो जाएगा ये, ये हो जाएगा A B by A B by C D का whole square is equals to A O by C O का whole square is equals to O B by O D का होल स्क्वायर। मतलब अगर टू Triangles आर सिमिलर है हमारी, तो उनका जो साइड का जो रेशियो होगा ना उसके स्क्वायर के इक्वल हो जाएगा ये। तो हमें देखो क्या गिवन है, हमें एक चीज गिवन है A B is equals to two C D, A B is equals to two C D है, तो ए बी और सी डी इसमें आ रहा है, तो हम ये ही उठा लेंगे, इसी से हमारा क्या आ जाएगा, इसका रेशियो निकल आएगा, तो हम इस आगे वाले को छोड़ देंगे, इसका कोई काम नहीं है। तो देखो area of triangle A O B, area of triangle C O D क्या हो जाएगा, ए बी, ए बी क्या था, ए बी है टू सी डी और ये सी डी, ये स्क्वायर हो जाएगा। आगे रीजन लिख देंगे कि A B is equals to two C D क्या है, गिवन। ठीक है, तो ये यहाँ से हो गया, सी डी से सी डी कैंसिल हो जाएगा, तो ये क्या बच जाएगा, area of triangle A O B, area of triangle C O D, तो ये क्या हो जाएगा टू का स्क्वायर। तो area of triangle A तो देखो ये area of triangle A O B और area of triangle C O D, ये क्या हो जाएगा 4। इसके डिवाइड में अगर कुछ नहीं है तो हम 1 ले लेते हैं। तो इसका ये हमें रेशो पूछ रखा था तो क्या आ गया 4 रेशो 1। इस वाली चीज़ को हम ऐसे भी लिख सकते हैं, area of triangle A O B ratio area of triangle C O D is equals to 4 ratio 1। तो ये आ गया इसका आंसर। ठीक है, अभी हम कर रहे हैं इसका क्वेश्चन नंबर थर्ड। तो इसकी क्वेश्चन नंबर थर्ड में क्या बता रखा है, in figure ABC and DBC are two triangles on the same base BC. If AD intersect BC at O, show that area of ABC और area of DBC is equals to AO by DO. ये चीज हमें गिवन है। देखो तो हम सबसे पहले क्या करते हैं, देखो इसका क्वेश्चन नंबर 3 करते हैं हम। क्वेश्चन नंबर 3, तो क्या फिगर गिवन है, हमें एक फिगर बता रखी है, हम्म, ऐसे है ये, ये A B C D, A B ऐसे गिवन है, ये ए यहाँ पे है, बी यहाँ पे है और सी यहाँ पे है और डी यहाँ पे है, और इनकी जो डायगोनल्स है ना वो इंटरसेक्ट कर रहे हैं पॉइंट ओ पे। ये चीज़ हमें गिवन है। क्या बता रखा, जो triangle ए बी सी और डी, डी बी सी, तो इनका जो बेस है ना वो सेम बता रखा है बी सी। जैसे देखो एक तो ए बी सी बता रखी है तो इसका बेस क्या हो गया बी सी, एक बता दी डी बी सी तो इसका भी बेस क्या हो गया बी सी, मतलब दो triangle बता दी सेम बेस बी सी पे। ठीक है, और फिर A D intersect B C, जो ए डी है ना वो इंटरसेक्ट कर रही है बी सी को एट पॉइंट ओ पे, ये चीज हमें गिवन है। तो हमें क्या शो करना है, इसमें शो करना है क्या, area of triangle ABC divide area of triangle DBC is equals to क्या दिखाना है, A O by D O, ये चीज दिखानी है। Area of triangle ABC is equals to area of triangle B D D B C किसके A O by D O, ये दिखाना है हमें। तो देखो क्या करेंगे हम, सबसे पहले देखो हमें क्या इसका प्रूफ करते हैं, तो इसके प्रूफ में सबसे पहला पहले क्या करना है हमें, इसके प्रूफ में करना है जो एरिया ऑफ एबीसी बता रखा है ना, इसका जो एरिया देखो वैसे है ना triangle का एरिया क्या होता है, triangle का एरिया होता है one by two into base into height, ये होता है इसका वैसे एरिया। तो देखो अभी ये जो दो triangle बता रखी हैं, एरिया ऑफ एबीसी और एरिया ऑफ डीबीसी। तो देखो यहाँ से हम ये जो ए बी सी triangle ले लिया हमने, इसका बेस क्या बता रखा है बी सी, लेकिन हाइट नहीं है। तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इसमें थोड़ी सी कंस्ट्रक्शन करनी पड़ेगी इसकी। तो क्या करेंगे हम, जो ए है ना इसके ऊपर से एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे। परपेंडिकुलर हमेशा बेस पे ड्रॉ होता है, तो यहाँ से हमने ये एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दिया ए एम, ठीक है। इसी तरह जो डी पॉइंट है ना इसके ऊपर से हम एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर देंगे और ये क्या हो जाएगा एन, ठीक है। तो ये कर दिया। यहाँ से देखो ये इसका ये हाइट हो गई, जो हम परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं वो उसकी हाइट होती है और जिसके ऊपर ड्रॉ करते हैं वो उसका बेस होता है। तो देखो इस ए बी सी triangle में इसकी हाइट हो गई ए एम और इसका जो बेस है वो हो गया बी सी। तो क्या हो जाएगी one by two into base क्या हो गया बी सी और इसकी हाइट हो गई ए एम। अभी हम कौन सी triangle ले रहे हैं डी बी सी, तो इसकी हाइट क्या हो गई डी एन और इसका बेस क्या हो गया बी सी, बेस दोनों में सेम था तो ये आ गया डी एन। तो वन बाई टू से one by two cancel, B C से बी सी कैंसिल, तो क्या बच गया A M by D N, ठीक है। इतना कर लिया हमने। अभी हम क्या करेंगे, हम जो triangle है अगर इस ए ओ ए ओ एम और ये क्या है डी ओ एन, अगर इन दोनों Triangles को हमने सिमिलर दिखा दिया ना, इस वाली triangle को और इस वाली triangle को, तो हमारा ए ओ बाई ये जो डी ओ है जो पूछ रखा है हम ये बता सकते हैं इसको, हमसे यही पूछ रखा है जो इसका एरिया है ना वो ए ओ बाई डी ओ यही आना चाहिए। तो हमें क्या करना पड़ेगा, ये वाली जो triangle है ना इस वाली triangle के सिमिलर दिखानी पड़ेगी। तो देखो in triangle A O M and triangle D O N क्या हो जाएगा, देखो एक तो ये वाला एंगल हो जाएगा, ये एंगल वन ले लेते हैं, ये एंगल टू ले लेते हैं, ये एंगल थ्री ले लेते हैं और ये एंगल फोर ले लेते हैं। तो इनमें angle one is equals to angle two क्या हो जाएगा each ninety degree, angle three is equals to angle four, ये क्या हो जाएगा वर्टिकली ऑपोजिट angle, ठीक है। तो देखो ये अगर दो एंगल्स इक्वल, इसके दो एंगल इक्वल आ गए तो तीसरा एंगल भी अपने आप इक्वल हो जाएगा, ये triangle की प्रॉपर्टी होती है। तो इसीलिए then triangle A O M है वो सिमिलर हो जाएगी triangle डी ओ एन के। रीजन क्या हो जाएगा, ए ए सिमिलरिटी क्राइटेरिया, ये इसकी रीजन हो गया, ठीक है। अभी देखो अगर ए ओ एम और डी ओ एन ये टू Triangles आर सिमिलर है तो देन वही हम जो इसकी थ्योरम है ना एरिया ऑफ similar triangle वाली वो अप्लाई कर देंगे। तो क्या हो जाएगा, नहीं अभी हम वो अप्लाई नहीं करेंगे, अभी हमारी सिमिलर आ गई ना तो इनकी जो साइड का रेशियो है ना वो भी इक्वल होगा। तो अगर ये दोनों triangle इक्वल है तो हम क्या लिख सकते हैं, A O by D O is equals to O M by O N is equals to A M by D N, इतना लिख सकते हैं हम, ठीक है। अभी देखो हमें क्या चाहिए, A O by D O चाहिए, और हमने एक ये चीज निकाल रखी है, एरिया ऑफ ए बी सी और एरिया ऑफ डी बी सी का रेशियो क्या है, A M by D N. इसको हम इक्वेशन 1 ले लेते हैं, इसको इक्वेशन 2 ले लेते हैं। इसमें से ये इस वाली चीज़ को हम नेगलेक्ट कर देंगे क्योंकि हमें इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। तो हम क्या करेंगे, put equation, put A M by D N, A M by D N की वैल्यू पुट कर देंगे फ्रॉम इक्वेशन 1 से, ठीक है। तो यहाँ से equation 1 A M by D N किसके इक्वल है, एरिया ऑफ ए बी सी के। तो इसकी जगह हम क्या पुट करेंगे, एरिया ऑफ ए बी सी और एरिया ऑफ डी बी सी, ये किसके इक्वल आ गया, A O by D O. हमें O M by O N नहीं चाहिए था तो इसको हम छोड़ देंगे, इसकी हमें कोई ज़रूरत नहीं है तो इसको हम काट देंगे। तो हमें सिर्फ क्या चाहिए था, ए ओ बाई डी ओ, हमें यही चीज़ शो करनी थी, तो हेंस प्रूव्ड, ठीक है। तो देखो एक बार इसको फिर से देख लेते हैं। ये हमें कोई भी triangle दे रखी है तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, थोड़ी सी कंस्ट्रक्शन करनी पड़ेगी इसमें। क्या करेंगे, ए एम कोई भी परपेंडिकुलर, इसका बेस सेम है तो ए एम इस साइड से परपेंडिकुलर ड्रॉ कर देंगे, एक डी एन परपेंडिकुलर ड्रॉ कर देंगे। फिर इन दोनों triangle, पहले जो ये एरिया है ना, इसका जो एरिया क्या होता है, बेस इंटू हाइट होता है। बेस बी सी है, इसकी हाइट ए एम हो गई, इसकी डी एन हो गई, वो वैल्यू पुट करके हम A M by D N निकाल लेंगे। अभी हम क्या करेंगे, इन दोनों इक्वेशंस को सिमिलर दिखा देंगे। सिमिलर दिखाने के बाद इनका जो रेशियो होता है ना, साइड का रेशियो होता है, वो इक्वल होता है। तो वहां से ये आ गया, हमें इस चीज़ की रिक्वायरमेंट नहीं है तो इसको हम छोड़ देंगे। A M by D N की जगह जो इसका एरिया, एरिया यही था ना, इस वाली चीज़ की जगह हम ये वैल्यू पुट कर सकते हैं क्योंकि ये दोनों इक्वल है। तो A M by D N की जगह हम area of A B C by area of D B C ये पुट कर देंगे, तो यहाँ से ये आ जाएगा, ठीक है। बस हमसे यही पूछ रखा था।
तो अभी हम करते हैं इसका क्वेश्चन नंबर फोर्थ। तो क्वेश्चन नंबर फोर्थ में क्या बता रखा है, if the areas of two similar triangles are equal, prove that they are congruent. देखो सिमिलर में क्या होता है, सिमिलर होता है जैसे कोई दो triangle दे रखी है, इसने दो triangle बता दी, ये हमने दो triangle ले ली, ये ले ली A B C, A B C और ये ले ली डी ई एफ। देखो सिमिलर तो होता है ये, और कॉन्ग्रुएंट का सिंबल होता है ये इक्वल के ऊपर होता है ऐसे, ठीक है। तो सिमिलर में क्या होता है, मतलब इनकी जो साइड का रेशियो ना वो इक्वल होना चाहिए, हमने पढ़ा है। और कॉन्ग्रुएंट में क्या होता है, जो इनकी जो साइड होती है ना वो इक्वल होनी चाहिए, जैसे A B is equals to D E ऐसे होना चाहिए, ठीक है। तो हमें इसको कॉन्ग्रुएंट प्रूव करना है और ये हमें सिमिलर दे रखी है। तो हमें गिवन क्या है, गिवन है triangle ए बी सी है वो सिमिलर है triangle डी ई एफ की, ये चीज हमें गिवन है, ठीक है। और हमें प्रूफ क्या करना है, टू प्रूव, प्रूव करना है हमें triangle ए बी सी है कॉन्ग्रुएंट है triangle डी ई एफ की, ये चीज हमें प्रूव करनी है, ठीक है। तो देखो यहाँ पे इनका जो एरिया है ना वो सिमिलर दे रखा है, area of triangle A B C and area of triangle D E F. तो देखो अगर ये सिमिलर है ना इनका एरिया, तो हम क्या करेंगे, हमने पढ़ा है according to area of similar triangles, ये जो हमने थ्योरम पढ़ी है ना इसकी स्टार्टिंग में, वो जो इसके इंट्रोडक्शन करा है ना इसका 6.4 का जो बेसिक किया उसमें हमने थ्योरम पढ़ी है एरिया ऑफ similar Triangles. तो उसमें क्या होता है, area of triangle A B C, area of triangle D E F ये है। तो इसका जो साइड का जो रेशियो होता है ना साइड के स्क्वायर के बराबर होता है। तो A B by D E का whole square is equals to B C by E F का whole square is equals to A C by D F का होल स्क्वायर, ये चीज है। अभी देखो area of A B C is equals to area of D E F, ये दोनों इक्वल बता रखे हैं हमें, ठीक है। अगर area of A B C area of D E F के इन दोनों का एरिया इक्वल है, ये triangle दो सिमिलर दे रखी है और इनका जो एरिया है ना वो इक्वल है, मतलब ये चीज हमें गिवन है। If the area of two similar triangles, कोई भी दो similar triangles है उनका एरिया इक्वल बता रखा है, ये चीज हमें गिवन है, ठीक है। तो देखो एरिया ऑफ एबीसी की जगह या एरिया ऑफ डीईएफ की जगह हम ये चीज पुट कर सकते हैं। तो हम एरिया ऑफ एबीसी की जगह area of D E F put कर लेंगे और ये area of D E F as it is रख लेंगे और ये आगे पूरे का पूरा ऐसे का ऐसे रह जाएगा। डी ई का square B C by E F का square is equals to A C by D F का स्क्वायर। तो ये क्या बन गया, ये ए, ए से ऊपर भी सेम नीचे भी, दोनों न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर सेम है, तो ये क्या हो जाएगा, वन बच जाएगा। तो यहाँ से देखो वन इज इक्वल्स टू ये पूरा एज इट इज ऐसे का ऐसा B C by E F का whole square is equals to A C by D F का होल स्क्वायर। यहाँ से हो गया। अभी हम क्या करेंगे, पहले इसको उठा लेते हैं सिर्फ, A B by D E का whole square is equals to one. अभी देखो इसका स्क्वायर हटाएंगे तो A B by D E और इसका स्क्वायर हटा के इसका रूट करेंगे तो वन किसी का भी वन खुद का ही परफेक्ट स्क्वायर होता है, वन के ऊपर रूट इसका स्क्वायर हटा के यहाँ पे वन ही बचेगा। ये चीज़ हमें बेसिक सी है, हमें पता होनी चाहिए कि अगर यहाँ से स्क्वायर हटा रहे हैं तो इसके ऊपर रूट लगेगा और इसका रूट क्या होता है, वन ही रहता है। तो A B by D E, तो ये क्या आ गया, A B is equals to D E. इसी तरह B C by is equals to E F आ जाएगा और ए सी डी एफ के इक्वल आ जाएगा, क्योंकि ये सारे वन के इक्वल हैं। तो अगर देखो ये ए बी डी ई के इक्वल आ गया, बी सी ई एफ के इक्वल आ गया और ए सी डी एफ के इक्वल आ गया। इसीलिए हम बोल सकते हैं जो triangle ए बी सी है वो कॉन्ग्रुएंट हो जाएगी triangle D E F के, क्योंकि कॉन्ग्रुएंट की यही कंडीशन होती है कि A B is equals to D E होना चाहिए, B C E F is equals to E F होना चाहिए और A C is equals to D F होना चाहिए। तो ये चीज़ हमने प्रूव कर दी, हैंस प्रूव्ड। ठीक है, तो देखो ये जैसे A B by D E is equals का whole square is equals to one रखा ना, उसी तरह हम B C by E F का whole square is equals to one रखेंगे तो वही स्क्वायर हट के ये वन बच जाएगा, तो बी सी और ये उस साइड मल्टीप्लाई होके क्या हो जाएगा, B C is equals to E F हो जाएगा, A C is equals to D F हो जाएगा। तो यहाँ से ये हो जाएगा। ओके, अगर आप लोगों को कुछ भी समझ में ना आया हो तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में जाके पूछ लेना, और अगर आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करना। Okay, thank you.